दोस्तो गर्मियां अल्मोस शुरू होने वाली हैं और जैसे आप सभी को पता है इंडिया में गर्मी हर साल अपना एक नया रेकॉर्ड बनाती है लेकिन इस तपती गर्मी से निचात पाने के मार पास कुछ तरीके है और इन तरीकों के लिस्ट में सबसे पहला ओप्शन आता किस टाइप का AC बाई करे कितने टन का AC बाई करे कितने स्टार रेटिंग वाला AC बाई करे नॉन इंवर्टर बाई करे और हम जैसे मिडल क्लास फैमिले के लिए सबसे इंपॉर्टन बात ये कि भाई AC लगाने के बाद electricity का बिल कितना आएगा तो ऐसे धेरो सवाल हमें एक best AC choose करने से रोकते हैं लेकिन आज किस वीडियो में यहाँ पर मैं इन ही सारे points को discuss करने वाला हूँ तो अगर आप भी first time एक नया AC buy करने के planning कर रहे हैं और आपको ACS के बारे में ज़दा कुछ नहीं पता है अब बस चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर देना ज़रूर इसी के साथ इस चैनल पर हम ऐसे वीडियो लाते रहते हैं तो अगर आप चाहो तो चैनल को subscribe करके हमें support कर सकते हो और ऐसे वीडियो के latest notification भी पा सकते हो अब फाइनल इस वीडियो को यहाँ पर हम शुरू करते हैं तो दोस्तो जब भी हम एक नया ऐसी buy करने जाते हैं हमारे पास दो option होते हैं सबसे पहला है window AC और दूसरा है split AC और दोनों की images यहाँ पर मैं आपको show कर रहा हूँ और definitely आपने इन दो टाइप की AC को अपने life में जरूर देखा होगा वैल यहाँ पर हम बात करते हैं इनके negative and positive points की यहनि pros and cons की जिसके तुरू आप idea लगा सकते हो की आपके लिए इन दोनों में इसे कौन से type का AC best होगा सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पर हम window AC की तो जैसा इसका नाम है यह AC window में fit होता है और इसके लिए आपके घर में window होना जरूरी है नहीं है तो आप इस type के AC को नहीं लगा सकते हैं वेल यहाँ पर इसका सबसे पहला और important plus point यह है कि यह split AC के मुकाबले काफी सस्ता है जहाँ पर आपको एक अच्छा कासा split AC 25-26,000 रुपे से मिलना शुरू होता है वही आपको लगबग 20,000 रुपे में एक अच्छा AC मिल जाता है तो यह इसका plus point है कि यह आपको काफी कम price भी मिलता है दूसरा अच्छा plus point दोस्तो यह है कि इसका जो installation है वो बहुत ही simple होता है आपको just इसे window में लगा देना होता है और बहुत ही आसानी सही है fit भी हो जाता है और इसका installation cost भी बहुत ही कम आता है वही अगर हम बात करते है split AC की तो वहाँ पर जैसे कि आपको पता है दो unit होते है एक को घर के बाहर लगाना होता है और जो pipe होती ही उसको भी घर के बाहर लगे जाना होता है तो अगर आपके घर में वो space नहीं है तो दिवाल वगरा तोड़के pipe निकालने पड़ती है यहाँ पर जो compressor है और जो windblower है सब एक साथ एक ही unit में लगाया गया है तो यहाँ पर जब ही आप AC रन करोगे तो आपको काफी जादा noise सुनने मिलेगी जिस तरीके से आपको cooler में आवा जाती है सेम उसी तरीके से इस type की AC में भी आपको noise मिलने वाली है दूसरा negative point दोस्तों यहाँ पर यह है कि यहाँ पर जो windblower होता है उसका जो size है वो काफी कम होता है काफी छोटा होता है जिस वज़े से आपकी room की cooling है वो काफी जादा slow होती है अगर हम compare करे एक window AC को एक split AC के साथ में तो split AC में हमें जो windblower है वो काफी सदा बड़ा देखने मिलता है जिस वज़े से जो cooling है वो काफी सदा fast होती है और efficient तरीके से होती है वह अगर हम बात करते है window AC की तो भले ही यह सस्ता है लेकिन यहाँ पर आपको noise ज़्यादा सुनाई देती है और यहाँ पर जो cooling का process है वो थोड़ा slow होता है as compared to split AC इसे के साथ दोस्तों आज कल market में जो demand है वो split AC की है इसलिए जो brands है वो mostly जो split AC से उन पर ही focus कर रहे हैं और इस वज़े से जो भी latest technologies है जो latest features है वो सब split AC में जादा देखने मिलते हैं यगर हम बात करते हैं window AC की तो यहाँ पर हमें कुछ जादा latest options और जादा latest features नहीं मिलते हैं example कर दोर पर आप ले लिजे कि जो split AC होते हैं वहाँ पर हमें filters भी लगा के मिलते हैं तो वो AC एर को cool करने के साथ इसाथ एर को purify भी करते हैं वही आपको normal window AC में ऐसे features नहीं देखने मिलते हैं तो यह थे सारे pros and cons window AC के वही अगर हम बात करते हैं दोस्तो एक split AC की तो split AC में भले ही आपको installation cost थोड़ा जादा लगता है लेकिन सबसे पहली बात यहाँ पर आपको cooling है वो काफी efficient तरीके से मिलती है room जल्दी cool हो जाता है इसी के साथ यहाँ पर आपको बिलकुल ही silent operation मिलता है यानि कि यहाँ पर आपको ज़्यादा noise नहीं मिलती है जो काफी अच्छी बात है इसी के साथ दोस्तो window AC के मुकाबले जो split AC है वो दिखने में काफी अच्छे लगते हैं और घर को एक अच्छा look भी देते है साथ इसाथ इन type के AC में आपको latest technologies भी मिलती है और technologies के भाई कोई limit नहीं है अगर आप जितने पैसे खर्चा करते जाओगे उतनी अच्छी अच्छी technology आपको मिलते जाएंगी AC में तो यह थे दोनों के ही plus points और negative points अब यहाँ पर मुझे लगता है कि आपको clear हो चुका होगा कि window AC में क्या मिलता है और split AC में क्या मिलता है वेल ज्यादा तर लोग split AC कंसिडर करते हैं तो आप भी split AC कंसिडर केजिए यह थोड़ा better होगा लेकिन अगर आपका budget अलाव नहीं करता है और आपके बस window है already तो आप window AC भी buy कर सकते हैं अब दोस्तों एक बार अगर आपने decide कर लिया कि split AC buy करना है या फिर window AC buy करना है next जो अगला कदम है वो यह आता है कि कितने ton का AC buy करना है अब यहाँ पर 1 ton के AC मिलते हैं 0.8 ton के AC मिलते हैं 0.5 ton के मिलते हैं 2 ton के मिलते हैं लेकिन सबसे पहले सवाल आता है कि भाई यह ton क्या होता है तो आशान भाषा में अगर मैं आपको समझाना चाहूं तो आप समझे कि आपके room में मैंने 1 ton बरफ डाल दिया है आइस दाल दिया है, अब वो एक टन आइस आपको जितनी कूलिंग देगा, सेम उतनी ही कूलिंग आपको एक टन का AC प्रोवाइड कराने वाला है, तो बिसिकली ये आशान भाशा में टन का मतलब है, अब सवाल आता है कि कितने टन का AC बाइड करना चाहिए, तो ये बहुत सर फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, जैसे कि आपके रून पर डारेक्ट सनलाइट आती है या फिन नहीं, आप टॉप फ्लोर पर रहते हो, आपके घर में कौन से कौन से डिवाइसे जो की हीट रिलीस करते है, बट जो मेजर फैक्टर है, जो की मैटर करता है, वो है आपके आपके रूम का एरिया, या फिर आपके रूम का एरिया, यहाँ पर मैं आपको एक आइडिया देता हूँ, जिससे आप डिसाइड कर पाएंगे कि कितना टन का एसी बाइ करना चाहिए, तो सपोस्थ आपके रूम का साइज जो है, वो 100 स्क्वार फिट के आस बास है, तो उ उस केस में आप 1.5 या फिर 2 टन तक जा सकते हैं, और अगर 250 से जाधा है, तो आप 2 टन से उपर जा सकते हैं, तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से चेक कर लेना, सबसे पहले आपको चेक करना है कि आप जिस रूम में लगाने वाले हो एसी, उसका एरिया क्या है, और उस वाइस यहाँ पर आप सेलेक कर सकते हो कि आपको कितने टन की रिकुवार्मेंट है, यहाँ पर दोस्तों और एक इंपोर्टन पॉइंट बताना चाहूंगा, जो की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन से ध्यान से जुनना, सब्पोस अगर आपकी रूम की जो साइज है, वो बड़ी है, लेकिन आप पैसे बचाने के लिए कम टन का AC लेते हैं, सब्पोस आपकी रूम के साइज 250 स्क्वार फिट की है, लेकिन आप सिफ 1 टन का AC लेते हैं, तो इसमें क्या होगा दोस्तों, आपकी रूम की साइज बड़ी है, और यहाँ पर 1 टन का AC जो है, उसके दो चीज होगी, सबसे पहली, यहाँ पर कंप्रेसर पर लोड पढ़ने के विएसे, आपका electricity बढ़ जाएगा, और दूसरी पॉइंट यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर लोड पढ़ने के विएसे, आपकी कंप्रेसर की life span भी कम होगी, और वही अगर आपका रूम का साइज suppose 150 square feet और आप 2 ton का AC लेकर आते हैं, तो वो भी बेकूफी होगी, because आपको उतने requirement है ही नहीं, तो मतलब आपका जो bill है वो automatically जादा आएगा, और मैं तो कहूंगा कि वो फिजूल खर्ची हो गई, तो आपको यहाँ पर बहुत जरूरी है कि जितना आपका area है और जितने आप कि यह दोनों टाइप के AC काम किस तरीके से करते हैं, सबसे वहले बात करते हैं normal AC की, तो suppose दोस्तों मैंने एक normal AC बाई करी है और उसे मैं set कर देता हूँ 25 degrees Celsius पर, अब मेरा compressor start होगा और cooling start होगी, और जैसे ही room का temperature 25 degree पर reach करेगा, मेरा compressor off हो जाएगा, और जैसे ही उसके बाद थोड़ा थोड़ा time temperature नीचे आएगा, वैसे मेरा compressor फिर से start होगा, और फिर से वो 25 पर ले कर आएगा, और इस तरीके से basically normal AC काम करते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर हो क्या रहा है, मेरा compressor वो बार बार on off, on off हो रहा है, और जबी भी compressor off होकर फिर से on होता है, तो यह पूरी power consume करता है, और यह process बार बार हो रहा है, जिस वज़े से आपकी AC की power consumption बढ़ जाती है, तो indirectly, normal AC में आपका जो electricity bill है, वो जादा आता है, साथे साथ यहाँ पर compressor बार बार बन चालो बन चालो हो रहा है, जिस वज़े से यहाँ पर जो temperature है room का, वो constantly maintained नहीं रहता है, अब वही हम बात करें, नई technology, inverter AC की, तो यहाँ पर suppose मैंने एक inverter AC बाय करा है, और इसे मैं 25 degree Celsius पर set कर देता हूँ, तो जैसे ही मेरा AC 25 degree पर reach करेगा, मेरा जो compressor है, वो slow हो जाएगा, पहले case में बंद हो रहा था, लेकिन यहाँ पर यह slow down हो जाएगा, और जैसे temperature नीचे जाएगा, यह थोड़ा सा fast होगा, थोड़ा सा slow होगा, मतलब यहाँ पर compressor बार बार बंद चालू नहीं होता है, जिस वज़े से electricity save होती है, साथ ही साथ मेरा room का temperature है, वो भी constantly maintained रहता है, तो अगर हम compare करें normal AC को inverter AC के साथ में, तो inverter AC आपकी electricity saving करता है, लगबग 30% electricity यहाँ पर save होती है, इस AC के साथ यहाँ पर room का temperature भी constantly maintained रहता है, और इस वज़े से compressor की life span भी बढ़ जाती है, तो यहाँ पर दोस्तों मैं तो आप सभी को यही suggest करूँगा, बले ही आपके 2-4,000 रुपे ज़्यादा एक्स्रा जाए, आप एक inverter AC ही buy करें, ताकि long run में आपको उस AC का profit मिले, आपका electricity safe होने की वज़े से, अब दोस्तों यहाँ पर हमने यह भी decide कर लिया है कि भाई किस type का AC भाई करना चाहिए, इसके बाद नेक्स सवाल आता है, जो कि आपने सुना होगा, अगर आप AC भाई कर रहे हो, तो आपने देखा होगा कुछ-कुछ AC में लिखा होता है, 100% copper, 100% copper, त लेकिन दोस्तों उसमें problem यह होती कि aluminum copper के मुकाबले जल्दी खराब जाता है, यहाँ पर जो rust है वो जल्दी लग जाती है, और यह जल्दी खराब भी जाता है, तो अगर आप भले ही starting में सस्ता देखकर आप aluminum वाला coil वाला AC भाई कर लेते हैं, तो आपको starting में हो सके हैं, लेकिन जब बाद में वो खराब होगा, तो आपको उसका repairing cost जादा पड़ेगा, तो ultimately वो जादा हो जाने वाला है, इसलिए अभी के time पर recommended है कि आप copper coil वाला AC भाई करें, इसका benefit यह है कि copper में heat exchange काफी अच्छी तरीके से होती है, जिस वजए से आपका compressor आपको proper efficient cooling दे पात coil वाला AC भाई करना है, अब दोस्तों यहाँ पर next point यह है कि कितने star rating वाला AC भाई करना चाहिए, दोस्तों मैं तो suggest करूँगा कि आपको कम से कम 3 star rating वाला AC भाई करना ही चाहिए, max to max आप 5 star वाला भी भाई कर सकते हो, तो अगर आप 0.1 ton, 0.8 ton, 1 ton या फिर 1.5 ton, इनमें से क किसी भी ton के AC को भाई कर रहे हो, तो generally इनके जो 5 star वाले वेरेंट होते हैं, वो आपको काफी कम प्राइज में मिल जाते हैं, तो आप इसमें चाहो अगर आपका अगर बजट अलाओ करता तो आप 5 star AC भाई कर सकते हो, यहाँ पर आपको 5 star मिल जाएगा, plus electricity saving भी बढ़ जात तो उस case में generally आपको 3 star वाले ही मिलते ही हैं, उसके उपर hardly मिलेंगे और मिलेंगे भी तो काफी जाधा प्राइज होती है, तो उसमें आप 3 star AC को consider कर सकते हो, तो minimum 3 star और maximum 5 ले ही सकते हो, अब यह factor भी matter करता है कि आपका budget कितना है, यहाँ पर दूस्तों और एक बात में आप जो है 3 star buy कर लीजे, because अगर आप 3 star को compare करेंगे 5 star से, तो 5 star के लिए आपको 4-5,000 पर extra देने पड़ेंगे, और आप ज्याधा तो use करने वाले नहीं हो, तो better यह हो कि आप 3 star buy कर लीजे, because 5 star अगर आप buy करेंगे, तो 5 star को जो benefit होता है, जो कि आपको literally save करके देता है, तो उस 3 star best है, लेकिन आपको लगता है नहीं, आप उसे long term use करने वाले हो, regular use करने वाले हो, तो आप 5 star buy कीजे, because long run में वो आपको definitely profit देने वाला है, तो दोस्तो इन सारे steps के बाद, अब finally आ चुका है समय, most important part का, जो कि हम जैसे middle class family के लिए बहुत दा important है, कि भाई AC लगाने के बा commission दी गई है, तो मैंने एक label लिया है, यह Samsung का एक 3 star AC है, inverter AC है, और यहाँ पर मैंने book में calculation वगरा करके रखी है, तो अगर आप नहीं calculate कर पाते हो, मुझे बोलना, मैं आपको properly calculate करके बता दूँगा, कि उस AC का monthly consumption और कितना bill आ सकता है, तो यहाँ पर दोस्तों, जैसे कि आप 365 days तो इतना भी लाएगा, यहाँ पर एक condition भी है, 1600 घंटे, 1600 घंटे में यह इतना consume करता है, तो इस साबसे अगर हम 1600 को 365 से divide करते हैं, और 716 को यहाँ पर अगर हम 12 से divide करते हैं, तो हमें easily value मिल जाएगा, monthly electricity consumption का, और कितने घंटे हम use कर सकते हैं, तो यहाँ पर 1600 को 365 से divide करने के बाद हमें almost approach value मिलता है, 4.4 का, तो अगर आप 4.4 hours daily इस AC को use करेंगे, तो आपका monthly electricity consumption होगा, 60 units, समझ में आ रहा है, तो इस AC का, अगर आप 4.4 hours daily use करोगे, तो आपका monthly consumption होगा, 60 unit का, अब हर जगह पर per unit का cost जो है, वो अलग होलग होता है, मेरे यहाँ पर, जहाँ पर मै रहता हूँ, मुंबई में, यहाँ पर per unit का cost है, 7 rupees, तो उस हिसाब से, यहाँ पर मेरा जो monthly bill आएगा, इस AC का, वो होने वाला है, 420, यानि कि मैं इस 3 star AC को, अगर रोज, साढ़े 4,5 गंटा, यूस करोगा, तो मुझे 420 rupees मेरा bill आने वाला है, तो आप सेम इसी तरीके से, ह अड़े आराम से कर लोगा, अगर नहीं कर आ रहा है, कुछ प्रॉलम आ रही है, तो आप मुझे बताइए, मैं आपके लिए easily calculate कर दूँगा, तो अब चलिए दोस्तों, यहाँ पर हम, बात करते हैं, कुछ और चीजों की जो की आपको थोड़ा जान लेना ज़रूरी है, द इसी के साथ दोस्तों, जो भी आजकल के AC आ रहे हैं, उसमें आपको voice assistant का भी option मिलता है, आप उसके तुरू भी वहाँ पर उसको control कर सकते हो, on-off कर सकते हो, आपको smart apps मिलते हैं, जिसके तुरू आप monitor कर सकते हो, कि कितना consumption हो रहा है, क्या यहाँ पर status है, health status क्या है, filter यहाँ इसी के साथ दोस्तों, market में और एक नहा टाइप का AC आ रहा है, basically यहाँ पर यह जो AC है, यह आपको गर्मियों के महने में थंडी हवा देने वाली है, और जब आती है सर्दिया यानि की थंडी, तो इसके अंदर inbuilt heater भी लगा होता है, तो उस मौसम में यह आपको गरम-गरम हवा देने वाला है, और साथे साथ बारिश के मेंने, जैसे आप सभी को पता है, हवा में नमी रहती है, तो इस टाइम पर यह जो AC है, यह अंदर जो vapors होते हैं, उसको यहाँ पर निकालते हैं, और आपको एक dry air प्रोवाइड कराते हैं, तो इस टाइप की AC है, वो कुछ समझ में भी आ चुका होगा, इसी के साथ जैसे कि मैंने आप सभी को कहा, मैंने आप सभी के budget में, हर एक प्राइज में, हर एक यूजर रिक्वार्मेंट के कॉर्डिंग कुछ best ACs नीचे recommend करे हैं, बल दूस्तों यहाँ पर में एक point तो भूली गया, brands के बारे में, य इस लिस में Samsung, LG और Panasonic एक topper हैं और यह काफी अच्छे brands भी हैं, लेकिन यहाँ पर जैसे आप सभी को पता है, यह तीनों brands advertisement पर थोड़ा ज़्यादा फोकस करते हैं, जिस वज़े से advertisement की cost कही ने कहीं आप से वसूली जाती है, इस वज़े से इनके जो ACs होते हैं, वो थोड specifications provide कराते हैं, कम price में, क्योंकि यह brands रदा advertisement फोकस नहीं करते हैं, तो इसमें सबसे पहला नाम आता है, Blue Star का, Blue Star का AC personally मैंने यूज किया है, service काफी अच्छी है, product की quality काफी अच्छी है, and cooling वागरा भी काफी अच्छी मिलाती है, इसके अलावाद वस्तों, Onida है, इसमें Hitachi आ मैंने आप सभी को बता दिया है, Whirlpool यहाँ पर आप consider कर सकते हो, Voltas दोस्तो, Tata का product है, Voltas के AC काफी अच्छा चलता है, आप उसे consider कर सकते हो, इसके लब दोस्तो और ही बहुत सरे brands है, लेकिन जिन brands का मैंने अभी नाम लिया है, यह काफी अच्छी है, तो हो सके तो आप इन TCL भी है, Hisense भी है, बट यह कैसे यह नए brands है, और इनके बास खुद की service centers नहीं है, इनके बास खुद की service team नहीं है, तो यह आपको third party की तो service प्रोवाइड कराते हैं, तो हो सकता है, वहाँ पर आपको service अच्छी ना मिले, इसलिए जिन भी brands का मैंने first नाम लिया है, आप इ लोकेशन पर service देते हो या फिर नहीं, इससे आप verify कर सकोगे क्या उसकी service आपके location पर available है या फिर नहीं, और आप वहाँ पर यह पूछ लेना कि कितने दिन तक मुझे support मल सकता है, तो इससे आपको idea भी हो जाएगा कि भाई, क्या आपके location पर service centers available है या फिर नहीं, क्या service available ह होती है या फिर नहीं, तो दोस्तों यह थे सारे important points जो कि आपको ध्यान में रखना ज़रूरी है, जब भी आपको एकसी buy करने जा रहे हो, उमीद करता हूँ अब finally, आप सब आपको समझ में आ चुका होगा, और आप सभी को all the best, definitely आप एक अच्छा AC buy कर पाएंगे, मैंने क आपर में मुझे DM कर सकते हैं, आज के लिए इतना ही मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में ततक के लिए टाटा, बाई बाई, सावनारा